Dear students, welcome to Edu Express Coordinate Geometry को Angle Between Two Lines मने चैप्टर को तो लेशन को second video मास हम हामी second part मास हम जहां केई simple solution अरु साल गवार देशो केई example अरुता पहले मझे देशो फर्स्ट एक्जाम्पल को रुप मामेले लिए गोशु Find the Angle Between Two Lines बने रहा एक्पेशन देएको सा X-Root 3Y is equal to A and root 3X-Y is equal to B फर्स्ट फर्स्ट एक्पाम्पल की गरेगो सु बना फर्स्ट एवड़ा लाइन को Slope of line X-Root 3Y is equal to A is यो लाइन को Slope बने रहा Slope बने रहा मेंशन गरेशे है M1 लेके बोई बने रहा मेंशन देएको सा Slope बने रहा मेंशन देएको सा Minus coefficient of X by coefficient of Y Minus X-Root 3Y is equal to B Minus minus बने रहा मेंशन देएको सा 1 by root 3 Also, Slope of line root 3X-Y is equal to B is M2 बने रहा मेंशन को Is equal to minus coefficient of X by coefficient of Y याँ पनी योड़ा पुरे याद गरनोश था पाहिनले – A by B पनी इलेके रहा Solve गरना सकना हो उन्छा तरवा मेंशन त्यो प्रीफर गरीना किना मंदा खेरे अब यह एकोईशन माथा अरे भी अरू नहीशा तरह जस्तो की उना सक्षें या मादा है एकस प्लॉस ब्लस ब्लस प्लस ब्लस ये गौसट जेरो बना थालनुपस शोलुशन अल्य लेंदी भाइरा जांच तपाहिना शॉट भूएए डायर्क्ली फर्मुना लेक दिनुग जेशा कोफिशेंट त्यो लेक दिनुग दो okay、 minus coefficient of x minus, मैनस सादेच, coefficient of x बनेको root 3, coefficient of y बनेको minus 1, is equals to root 3. तो हीटा को slope आयो, अब हाया, मिन तयानफ धीटा निगालना सक्सा, अब क्ये दने था, यहाँ पनी 1 नू परशा, इभ थीटा बीद, एंगेव बेट्विट्विन, given two lines then कि वर नुष tan theta is equal to plus minus m1 minus m2 by 1 plus m1 m2 is equal to plus minus as it is m1 and m2 यह वर नुष m1 गती सा 1 by root 3 1 by root 3 minus m2 गती सा root 3 सा divided by 1 plus 1 by root 3 is m1 and root 3 is m2 क्या हूं सा यह काटी सा is equal to plus minus L6 M line लिनुस 1 minus यह उती दांत क्या हूं सा 1 minus root 3 into root 3 3 divided by root 3 pole divided by 1 plus यह काटी सा 1 गती 1 गती सा 1 plus 1 is equals to plus minus माद्री पर दि-2 आऊँछ दिवादेड बाइ रूट 3 ओल दिवादेड़ थी अवल थर यह था पैहले याद याद वे त्या केंसल गुणा होंछा वी सिस्टो के आऊँछ या ने रहा सेफ़डा प्लस सेफ़डा मानस 1 रूत 3, tan theta वनेगो, इसला थोरे कॉपी करनोस, अब की लेकनों सब नून सा, का बाट है स्टाट वनेगो, tan theta is equals to kio plus minus 1 रूत 3, tan theta is equals to plus minus 1 by root 3, taking positive sign, taking positive sign, 10theta is equal to 1 upon root 3 और 10theta is equal to this means 10 30 degree और theta is equal to 30 degree अब तो पहला acute angle मनात्र वने को थीओ वने पुगयो 30 degree आयो तो पहला दुटा एंगल कुणे स्वध्या साइना वने देखिए के बन्दा सकनोंचा बन्दा अब नेगेटिव साइन लिएर फेर यहां वाटा करनें शकनोंचा है नेगेटिव लिदा माइनस 1 वाए रूट 3 ता इस 150 आओ तो रक्तियो बन्दा 100 जीदो फ 2 lines are 30 degree और 180-30 degree is equal to 150 degree की ना 180-30 बन्दा यहुटा लाइन को एंगल एकर का मा सुप्लिमेंटरी यही यह 30 पो बन्दा यह पटिप्टी उन्पर सा 180 माँ अगोटे रहा है ओके यह वे मान सॉल्प गारनोंगा यहनु साटको कुश्यों की साब find the value of P such that the lines 5x minus py plus 1 is equal to 0 and 13x minus 5y plus 2 is equal to 0 are perpendicular योधी टा line एकर का मा perpendicular होना लाए P को value कती उन्पर सारे केस्ट हो बाए लेखाऊं श्लोप ओफ लाइन 5x minus py plus 1 is equal to 0 is m1 is equal to minus coefficient of x by coefficient of y योटा कुरे यो फार्मुला ही उज़ी गना था के बनी याद गनोश बाने यो आमिले कुन कोस्टु साइन बाता सेम साइडला होनु पास त्याती खेर मात्र यो फार्मुला वालिद उन्छ यादी योडाया काती रा और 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 अरको तीरा सावाने यो माइनस लेखनू होना है तर जेनेरली येगे तीरा ल्याउनूस त्रा येसरी ना याउनूस रढ़ मिनस कॉपि भास प्या लाउन मेंस साइनर ये फिरए लाउने जेगेग प्यालि बात्र नेट वालिंगे येड़ा वालिद ना donner प। माइनस कोबिसेंट अफ X करती चा 13 चा कोबिसेंट अफ Y करती चा माइनस 5 चा कैंसल गरनोस 13 भाई 5 अब क्ये वन्ने दा लाइन पर्बेंटिकुलार चान अथा बाउनु पर्शा वन्नेशा देशा इले इफ दा लाइन्स आर पर्बेंटिकुलार तो इच अधर म1 M2 is equal to minus 1 पर्बेंटिकुलार वन्ने कंडिशन ये यो वन्ने कंडिशन अधर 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 वन्ने 13 by P is equals to minus 1 or minus P is equals to 13 or P is equals to minus 13 therefore required value of P is minus 13 okay it's like a bigger nose if the line joining the points these two is parallel to the line joining the points these two find the value of P solution one slope of line joining the points points two comma P and three comma six is is M1 is equals to now what can we do here we can write x1 and x2y and then we can write directly we can write this formula we can write the point y2 minus y1 by x2 minus x1 now y2 y1 is used in first and second so what can we do here y2 is equal to 6 minus y1 is equal to 6 minus p by 3 minus 2 is equal to 1 that is 6 minus p also slope of line joining the points 4 comma 8 and 6 comma 12 is M2 is equals to same y2 minus y1 by x2 minus x1 is equal to y2 minus y1 y2 minus y1 12 minus 8 divided by x2 minus x1 6 minus 4 6 minus 4 is equals to qthi nuclei 4H unsa tla paati twoH usa that is to M2 value is success since the given two lines are parallel अन्या आशा रहे सो गिवन तू लाइन्स हार पारलाल किये बनना सक्समु था हमी पारलल कॉंडिशन हामलो यह एना था M1 is equals to M2 और वाट इस द्धालो M1 6-P is equals to what is the value of M2 2 और किये बनना सक्यों यह सा एक ताले हमनो 6-2 is equals to P P और P is equals to 4 therefore required value of P is 4 अब यह स्था एर नुस तो अली कती फरक अली लॉंग वेशन हो यह लॉंग वेशन हो यह लॉंग वेशन मास हो दिने वेशन हो find the equation of straight line parallel to the line 3x-2i is equals to 4 and passing through the centroid of triangle ABC with vertices a1,2,b3,4 and c2,3 अब यह यह याद गर्नू पर ने कुराएर नुसे पहले यह आवरा triangle बनाओ triangle ABC यह ट्रेंगल ABC को centroid x1 plus x2 plus x3 by 3 y1 plus y2 plus y3 by 3 ना इना पर्नू बाक्षा centroid सपोज यह नेर परें परें पने त्यो centroid बाट पास होने और यह कुन ही अरको line हो 3x-2i is equals to 4 सपोज यह line परें चरो 3x-2i is equals to 4 कुन ही उना सक्षा है अब यह संग पार्लाल होने गरी यहाँ बाट जाने और को यह वडा line को equation s को equation आमले निकालने परने चरो आमी किये कर सो होता बन्दा यह संग पार्लाल बने बाशी s को slope निकालने बने आमले रिक्वाड लाइन को slope था भायो किने की s को slope जती होंचा s को बनी ते दिने होंचा पार्लाल इक्वेशन निकालने फर्मुला थे यह यह आपो y-y1 is equals to slope x-x1 यह slope m भाने को कुन आउने बोता बन्दा s को slope भायो रिक्वाड लाइन को slope तर यह संग एक्वाल होंचा ते सब s को slope था भायो बने आमलाई s को बनी slope था भायो फेरे passing point चा क्ये यूज़ गरने था x1, y1 मन्दा यो point भाटा पासुन चारे यो triangle को centroid भाटा पासुन चारे सो पहले passing point centroid निकालनू पर्यो, slope m निकालनू पर्यो और वल ला यो फारूना यूज़ गरेरा equation निकालनू आउन यही वह मां यो लाइन जदा बनी बनाए रता पाहले कोपी गरना सक्ना आँछा यही दिग गड़ा सक्ना यू रिदा र Cathy को फिया टी रिप अब खिये गरने था कमदा खेरी ची नाउन पर्षा परिजए गराउन पर्षा यहां डाइरेक्ट लेखेर उन्न नाउन M1 M2 is equals to minus 1 अथा बार पैरलल सा बनेर M1 is equals to M2 बनेर डाइरेक्ट लेखेर उन्न इफ M2 बी दा स्लोग अफ रिक्वाइड लाइन रिक्वाइड लाइन परिफॉष्ट हो पारिलाल ठू गिवन लाइन गिवन लाइन सनंगा पार्लाल। visualize was that again M2 is equal to minus M1 is equal to M1 That is M1 बनेर नकICK 4 सा 3 by 2 सा 2 अल्सो, पासिंग पंट सायो, पासिंग पंट राव पासिंग पंट सायो निकालों सायो अल्सो, पासिंग पंट सेंग्डूल थेंग्ल A, B, C विद वर्टिसस A कती सा? 1, 2 B 3, 4 and C 2, 3 इस क्या होने बता x1 plus x2 plus x3 by 3 कमा y1 plus y2 plus y3 by 3 फर्मुला आवायो मैंने या लेक दिये is equals to x1 x2 x3 केशा 1 3 2 1 plus 3 plus 2 by 3 कमा y1 y2 y3 2 4 3 2 plus 4 plus 3 by 3 इस इकोस्तु कती आउँछा यो 6 by 3 that is 2 कमा 9 by 3 that is 3 2 कमा 3 अब हामेले के थावायो required angle slope यो हो और पासुन चा यो point बाता that is passing point यो हो slope यो passing point यो तेसे रे आमेले अब equation निकालना सक्सा now equation of straight line with slope m2 and passing through the point 2 कमा 3 is गने रा y minus y1 direct लेक दिनानी उन्चाई y minus y1 कोठ हामा 3 is equal to m बनेगो कोठी आया तो slope बनेगो ये ती हो slope m बनेगो ते हो x minus x1 x minus x1 गठावामा 2 ये लाई सिंप्लिभाई गर दिनूस मले ये ताबटी माश स्तिर आली काथी मेड़ दिये सिंप्लिभाई गर दिनूस क्या आमसा और cross multiply 2y minus 6 is equals to 3x minus 6 3x minus 6 2y minus 6 minus 6 k बने 2y is equals to 3x और we can write ये लाई गुता लागाऊ 0 is equals to 3x minus 2y और we can say 3x minus 2y is equals to 0 equation 1 this is the required equation यार नुसका मैले दूइटा question लिखेको सु यो तपाइला हमक रूपमाँ पनी चाई तपाइले ये इसको equation निकालनोस मत पाइला idea दीन सु तपाइले equation निकालनोस रा comment गरनो होला दूइटा equation क्या होसा 1 नमर को equation क्या होसा क्या होसा फार्स्ट क्या होसा फार्स्ट क्या होसा यार्स्ट क्या होसा फाइले equation of diagonal BD of square ABCD यो इनफोर्मेशन एक शीन छोड़ो यार्नोसा फिगर बनावन पर शा तपाइले यो यो square ABCD समझाओ A B C D ये नम सायक्लिक अडरोमा दीनुपरश तपाहरे अल्रेडी थाया अच नमर को क्या होसा ये तरही अप्पोजित बडिस्ट ये आप्पोजीत बंदिया याई ऱेशा तपाहरे तरही बनावन-दाइले क्या होसा डायागोनल BD पर्पेंडिकुलार वनने याद गाने परश है अब एस भाई आमले चाहिएगे यो BD AC संहगा पर्पेंडिकुलार होतर है तर्पाईब की गरना होंचा श्लोप अफ AC निकालम होंचा फर्स्त स्टेप्मान तेस बसी पर्बेंटिकुलार बने को कारण ले गर्दा हेरी तपाइले स्लोप अफ BD M1 M2 is equals to minus 1 गरे रहा क्षको स्लोप आऊँछा स्लोप अफ BD निकालना सक्ना ओने रहा M2 किना हो भान्ता हेरी यो दुटा पर्बेंटिकुलार स्लोप निकालना लाए तो यह यो कांसेप्ट अब S को यह लाइन को स्लोप आई शाग्यो अब क्ये कुरा तपेले था उनुपर सह भान्ता हेरी डायगोनोल्स अफ स्क्वार अथा भार रोमबस जे बने बने यह यह करका मां बाइसेट हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ सो यह की बाद वन्दा यह passing point बायो, passing point बायो, रह यह M2 slope बायो, अब यह द्वीट आगा उजगारी लथा मेरे की बारनोस था, equation निकालनोस तर रहर रिजन बननुपर चाई, since the diagonal of rhombus are perpendicular बनने रहर M1 M2 जी गॉस्टु minus 1 मनुप पर सर इफ M2 be the slope of diagonal BD since the diagonals of rhombus अथर बाइ square यह square बनेर सोद्य पोईशन चा आर perpendicular बनेर यह condition यह गरनुप अनि diagonals of square bisect each other slow so midpoint of AC is the passing point of BD बनेर midpoint निकालनो अनि equation निकालनो ओला ओके यह तपाइंको जिम्मा माशा है next हे रूस्त केसा find the equation of line passing through the point of intersection of the lines these two passing through suppose यह दीटा लाइन जदा सोगे बस्ता आमी बनाई जयों ला इनी यह रूको point of intersection suppose यह x plus 2y is equals to 4 बने लाइन यह चा और को केसा था यह x minus 2y is equals to 0 बने लाइन चा इनी यह रूद दूइटा को point of intersection यहां बाटा pass उन चा रहे और अनी perpendicular to the line यह बने चा यह यह रूदा कुणे यहां बाटा pass उने line आमला required line यह बने दूदा तार की उनुपर शा यह सांग perpendicular that means यह रूको तीर गईर perpendicular को सांग मुंच यह सांग x plus 3y minus 2 is equal to 0 figure जदाबटी बनायाने हुँँछ एताबटी perpendicular बनाया देनी हुँछ passing line एताबनायाने हुँछ यो point बाठा जानू कोशा अब क्ये गरनू परने रहिछा बंदा यो दुटा equation दा solve गरनोश फास्ट मा के रहिछा solve first two equations solve बनेको त्यो दुटा equation दा substitute गर्रा x न y को value निकालनोश x, y यो किये उन्छा passing point उन्छा that means या बाठा पास उन्छा यो यो point up intersection बाठा पास उन्छा यो line बनाया थे अब किये गरनूश s को slope निकालनोश next one slope of given line given line कुन चाई x plus 3y minus 2 is equal to 0 यो किये उन्छा m1 उन्छा अब पारेलाल बनेको बाए यही slope आउंथियो perpendicular बनेको बनाले गरदा अब m2 define गरनूश पहिले if m2 be the slope of required line बनेर अणि त्यस्पासी किये उन्छा गरनूश m1, m2 is equal to minus 1 या बाठा पाएला किये आउन्छा m2 आउसर अब फाइनल लिकिये गरनूश यो m2 र यो passing point उस्पासीं गरे र इक्वेशन निकारनूश यो बनी तपैलाई प्राक्टिस ओक को रूपमा बायो यो बनी comment गरनूश थैंक्यू झा tyre झाल झाल रहुन